हेलो फ्रेंड, स्वागात है मारे इस नई यूटीब चैनल काल नदीम टेक पे दोस्तो इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं बेंटेस्ट के बारे में और बताएंगे कि बेंटेस्ट एक्शुली क्यों किया जाता है और कैसे होता है तो यहाँ पे इस वीडियो को आगे देखते रहे हैं और बात करने वाले हैं कुछ कॉंट्रोवर्सी के बारे में जो कि आपको देखने को मिला था रेड्मी नोट 7 के अन्बॉक्सिंग के दवरान यहाँ पे कुछ बड़े यूट्यूबर्स ने बेंटेस्ट भी किया था रेड्मी नोट 7 का तो आज हम उसी कॉंट्रोवर्सी के बारे में बात करेंगे तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेट्स बिगेइन दोस्तों यहाँ पे बात कर लें हम बेंटेस्ट के बारे में तो सबसे पहली बात की बेंटेस्ट होता क्या है बेंटेस्ट कभी भी किसी भी प्रोड़क्ट का अगर किया जाता है माल लिजी आगर मोबाइल का ही बेंटेस्ट किया जाता है यहाँ पे actual तरीका यह है बेंटेस्ट करने का कि आपको एक mechanical machine मिलती है और उसके थुरू आपको एक बेंटेस्ट करना होता है उसका एक procedure होता है जो कि बेंटेस्ट उस procedure में जाता है और बेंटेस्ट अपना complete करता है और product की ductility को check किया जाता है यहाँ पे बेंटेस्ट अगर actually के हाथ से या अपने चैनल पे बेंटेस कोई भी करता है यूट्यूबर कोई भी बड़ा यूट्यूबर या कोई भी यूट्यूबर अगर ये चेक करता है बेंटेस चेक करता है अपने खुद के हाथ से without any mechanical machine से तो यहाँ पे उस चीज को आप publicity stunt मान सकते हैं हलाकि कई बड़े यूट्यूबर ने ये भी कहा है कि अगर बेंटेस्ट होता है तो actually में वो एक publicity stunt है ज़्यादा views ज़्यादा subscriber gain करने के लिए ऐसा बेंटेस किया जाता है ये बहुत बड़े इस खुझसे नहीं किया जाता है यहाँ इसका एक proper machine होता है एक proper mechanical machine होता है उसके थुरू ये ben test किया जाता है तब वो ben test accurate माना जाता है दोस्तों यहाँ पे जो controversy start हुई थी ben test को लेकर यहाँ पे सबसे पहले ben test किया गया था जो controversy start हुई थी उसमें Redmi Note 7 का जो कि उसके साथ साथ में Samsung का M20 भी launch हुआ था यहाँ पे सायद Redmi Note 7 को नीचा दिखाने के लिए बेंटेस्ट किया गया था लेकिन इतने बड़े YouTuber से किसी को भी उमीद नहीं रहती है कि यह बेंटेस्ट अपने हाथ से खुद करे दोस्तों यहाँ पे जो Controversy फैल रही है वो इसलिए फैल रही है कि इतने बड़े YouTuber ने अपने चैनल पे वो भी Redmi Note 7 का बेंटेस्ट क्यों किया और इस तरीके से जो कि सही रही है आप सभी लोग जानते होंगी कि बेंटेस्ट यह जो किये थे वो accurate नहीं था और उनको अगर बेंटेस्ट करना ही चाहिए था तो फिर किसी mechanical machine के थुरू उनको यह बेंटेस्ट करना चाहिए था दोस्तों यहाँ पे Controversy चलती रहती है YouTube पर किसी ना किसी बात पे लेकिन आप लोग को सब मालूम है क्या सही है और क्या गलत है तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी बेंटेस्ट के बारे में दी गई इंफॉर्मेशन आपको समझ में होगी वीडियो कंटेंट पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें कोई भी सवाल या सुजाव आपके मन में हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही न भूलें हम आपके लिए ऐसी टेकनालोजी वीडियो लाते रहेंगे तब तक के लिए अपना ख्याल रखें जाहिंद